हर्याना बिजली निगम ने बड़ा फैंसला लिया है अब KYC अपडेट ना कराने पर बिजली सबसिडी से हाथ धोना पड़ेगा आपको बता दे कि हर्याना बिजली निगम ने अब उपभोगताओं के लिए KYC अपडेट कराना अनिवार्य कर दिया है इसके चलते जो उपभोगता अपने connection खाते में मॉबाइल नमबर और आधार नमबर अपडेट कराएंगे उन्हें ही सरकारी subsidy का लाब मिल पाएगा जो उपभोगता के वाईसी अपडेट नहीं कराएंगे उन्हें January 2021 से बिलो में subsidy का लाब नहीं मिलेगा बिजली बिलों पर प्रती यूनिट सबसिडी देने वाला ये सर्कुलर जून 2020 में लागू हुआ लेकिन लागू इसी महा में हुआ है वही पानिपत में छाजपूर सब डिवीजिन के SDO अशोक कुमार का कहना है कि सरकार घरेलू वे खेतों के कनेक्शनों पर अलग अलग सबसिडी देती है सभी उपभोगता कनेक्शन खाते में जल्द से जल्द मोबाइल नंबर वे आधार काड अपडेट करा ले किसी उपभोगता को परिशानी आती है तो संबंदित एरिया के बिजली कार्याले में शिकार दर्च कराएं बिना केवाइसी अपडेट कराए सबसिडी का लाब नहीं मिल पाएगा अगर किसी उपभोगता के घरेलू कनेक्शन पर लगे मीटर में दो महा में 500 यूनिट निकलती हैं तो बिल 2775 रुपे का बनता है जो उपभोगता केवाइसी अपडेट करा देंगे उन्हें 2337 रुपे ही जमा कराने होंगे ऐसे में 438 रुपे का लाब होगा यूनिटों के कम ज़्यादा होने पर लाब राशी भी कम ज़्यादा हो जाएगी बता दें कि 501 से 800 या अधिक यूनिट पर प्रती यूनिट रेट 7.10 रुपे हैं इस कैटेगरी में सबसिडी नहीं मिलती किसानों को 99.8 प्रतिशत सबसिडी मिल रही है खेतों के कनेक्शन पर प्रती यूनिट 6 रुपे तक रेट है जबकि प्रती यूनिट मात्र 12 पैसे लिए जाते हैं यानि प्रती योनेट 5.88 पैसे सबसीडी मिलती है केवाई से अपडेट नहीं कराने पर उन्हें सबसीडी नहीं मिलेगी कर दो और, वैसे सबसीडी ये रहिए्यों विकी विकी नहीं मिलेगी नहीं मिलेगी है झाल झाल ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाल अपर्फेक्ट वेन्यवाल वेडिंग, लाँचिंग और पादेश राजगराना और जोती गारण अजेबी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब झाल